नमस्कार, आप देख रहे हैं मिड डे voice, आपके साथ मैं हूँ शुभ्रा सुमन। जिस घटना के लिए दंगों की धाराओं में केस दर्ज हुआ हो, 150 से ज्यादा लोग जिसमें नामजद हों, लेकिन वो घटना सामान्य घटना थी, उसे दंगा नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ऐसा नहीं लगता है। एक अखबार को दिए गए इंटरव्यू में यूपी के सीएम आदित्यनाथ ने कहा है कि कासगंज की घटना सामान्य थी और इसे दंगा नहीं कहा जा सकता। 26 जनवरी को आपको बता दें, तिरंगा फहराने को लेकर कासगंज में दो पक्षों के बीच विवाद हुआ था। इसमें chandan गुप्ता नाम के युवक की मौत हो गई थी। 26 जनवरी को हुई हिंसा के बाद प्रशासन अगले 4-5 दिन तक नाकाम रहा था और कासगंज से हिंसा, आगजनी, पथराव की खबरें लगातार आती रही थी। इसे लेकर प्रदेश सरकार पर सवाल भी तमाम खड़े हुए थे। कासगंज के एसएसपी को वहाँ से हटा भी दिया गया था। बावजूद इसके यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को लगता है कि कासगंज की घटना एक सामान्य घटना थी। हालाँकि इस घटना को यूपी के राज्यपाल Ram Nayik ने कलंक बताया था, तो क्या कासगंज दंगा नहीं था और सामान्य घटना थी? इसी पर हम करेंगे चर्चा आज मिड डे voice में। तो आइए हम शुरुआत करते हैं चर्चा की, क्योंकि बहुत अहम बयान दिया है योगी आदित्यनाथ ने। हमारे साथ तीन खास मेहमान फिलहाल इस चर्चा में जुड़े हुए हैं। BJP की ओर से दिलीप श्रीवास्तव रहेंगे इस पूरी चर्चा में, बहुत स्वागत है आपका। एडवोकेट प्रिंस लेनिन हमारे साथ रहेंगे इस चर्चा में, आपका भी बहुत स्वागत है। हमारे वरिष्ठ सहयोगी कुमार भविष्यचंद्र रहेंगे इस पूरी चर्चा में और थोड़ी देर बाद विभा शुक्ला समाजवादी पार्टी की ओर से हमें ज्वाइन करेंगे। आप सभी का बहुत स्वागत है। सबसे पहले दिलीप श्रीवास्तव, योगी आदित्यनाथ ने जो कहा है वो अखबार में हम सब ने पढ़ा। एक ऐसी घटना जिसको लेकर उत्तर प्रदेश की पुलिस पर तमाम सवाल खड़े हुए, प्रशासन पर तमाम सवाल खड़े हुए, जिसमें एक युवक ने, chandan गुप्ता ने अपनी जान गंवाई और जिसको लेकर उत्तर प्रदेश के राज्यपाल ने ये कहा कि ये सूबे के माथे पर एक कलंक की तरह है, वो मुख्यमंत्री को एक सामान्य घटना लगती है।
शुभ्रा जी, उन्होंने घटना के संदर्भ में और घटना जिस प्रकार से घटना घटी उसके बाद जो कार्रवाई की गई उन सारे परिप्रेक्ष्य में अपनी बात को रखा है। जहाँ तक घटना घटी, दुखद घटना थी, उसमें जो लोग मारे गए वो भी दुखद रहा। उसके बाद जिस प्रकार से कार्रवाई की गई, तो त्वरित कार्रवाई की गई, तत्परता के साथ पुलिस ने जो मुकदमे दर्ज हुए उनमें आरोपियों को गिरफ्तार किया, जो पुलिस वाले कार्रवाई नहीं कर रहे थे उनके खिलाफ कार्रवाई की कार्रवाई की गई और उत्तर प्रदेश में आज माहौल परिवर्तित हो रहा है।
नहीं सर, आप मुझे टोकने पर मजबूर कर रहे हैं।
आ, मैं चाहती थी कि आप बोलें कम, कम से कम दो मिनट तक, लेकिन आपने शुरुआत में ही ऐसी बात कर दी। आपने कहा कि पुलिस पर कोई सवाल ही नहीं है, पुलिस पर ही सबसे बड़ा सवाल था।
नहीं नहीं, मैंने पूरी चीज मैंने ये कहा कि पुलिस ने जो पुलिस ने जो जिन पुलिस वालों ने कार्य नहीं किया, जिन लोगों ने कार्रवाई नहीं की, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हुई।
आपने कहा कि पुलिस ने त्वरित कार्रवाई की थी, त्वरित कार्रवाई अगर की होती दिलीप जी, अगर त्वरित कार्रवाई पुलिस ने की होती, आपने कहा कि त्वरित कार्रवाई हुई है, नहीं दिलीप जी आपने कहा कि त्वरित कार्रवाई हुई है, अगर त्वरित कार्रवाई हुई होती तो ये घटना इतनी बड़ी नहीं होती और इस, इस पर सूबे की पुलिस पर, सरकार पर तमाम सवाल नहीं खड़े होते।
मैंने ये भी कहा है इसमें, इसमें पूरे वाक्य को देखिए, मैंने उन लोगों के पुलिस के परिप्रेक्ष्य में कहा कि जिन लोगों ने जो, जो आरोप उस समय देखिए, नहीं नहीं, ये घटना जब घटी उसके बाद भी तुरंत आरोपी गिरफ्तार हुए, कई आरोपी तुरंत गिरफ्तार हुए थे, दो एफआईआर दर्ज हुई थी, एक मृतक के पिता के द्वारा और एक वहां के वहां के इंस्पेक्टर के द्वारा दर्ज कराई गई थी।
तीन दिन तक कासगंज सुलगता रहा सर, तीन दिन तक कासगंज सुलगता रहा। धारा 144 लागू होने के बाद भी वहां पर पत्थरबाजी होती रही, वहां पर आगजनी होती रही, पुलिस कुछ नहीं कर पाई और आप कह रहे हैं कि त्वरित कार्रवाई हुई थी।
नहीं नहीं, वहां पे कई लोग गिरफ्तार किए गए थे शुभ्रा जी, इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि कार्रवाई नहीं हुई। कार्रवाई वहां पे हुई, मुख्य आरोपी कई दिन बाद गिरफ्तार हुआ, लेकिन सारे लोग गिरफ्तार किए गए, बरामद भी, हथियार भी बरामद हुए और उसके अलावा
तो इसी के आधार पर क्या कासगंज एक सामान्य घटना हो जाती है?
नहीं, मुख्यमंत्री जी ने कई परिप्रेक्ष्य में उस बात को कही है। उस घटना, उस सिर्फ घटना के परिप्रेक्ष्य में अगर आप उसे लेके करेंगे तो नहीं, पूरी बात को लेके उन्होंने पूरे परिप्रेक्ष्य में उस बात को रखा है और उन्होंने घटना के संदर्भ में, घटना के बाद जो कार्रवाई की गई उस संदर्भ में, और विपक्ष जिस प्रकार से आवा इसको इस घटना पे आग में घी डालने का काम कर रहा था उस संदर्भ में।
किस परिप्रेक्ष्य में समझाएं जरा हमें, किस परिप्रेक्ष्य में? अगर एक युवक की मौत हो जाती है तो क्या उस पर विपक्ष आवाज भी ना उठाए? क्या उस पर मीडिया में बात भी ना हो?
नहीं नहीं, ये नहीं नहीं, ये ये बात तो शुभ्रा जी कही नहीं जा रही है।
आप ये कह रहे हैं? हाँ।
दुख, जो मृतक जिसकी मौत हुई वो भी दुखद है, और जिस तिरंगा यात्रा के दौरान हुई ये भी घटना दुखद है। वहाँ पे जिस प्रकार से नारेबाजी की गई या जो चीज़, सारी चीज़ें सच्चाई अभी सामने भी आएंगी, पुलिस जांच कर रही है, चार्जशीट दाखिल करेगी तो सारे तथ्य सामने आएंगे, क्या साक्ष्य इकट्ठे किए गए हैं, तो वो सारी चीज़ें सामने आएंगी।
हम्म।
लेकिन उसमें जिन लोगों ने अराजकता फैलाने का काम किया उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई। आज आप अगर अन्य जिलों में भी देख लें, इसके साथ ही जो पिछली सरकार में कैराना प्रकरण हुआ, आज कैराना में क्या हो रहा है, आज अपराधी, आज, आज अपराधी स्वयं एफिडेविट दे रहे हैं, शपथ पत्र दे रहे हैं, शपथ पत्र दे रहे हैं, तमाम लोग ऐसे अपराधी जो है अपने सरेंडर भी कर रहे हैं, जेल भी जा रहे हैं।
ठीक है। नहीं नहीं, सहारनपुर का जिक्र भी किया है उन्होंने। आप मुझे ये बता दीजिए दिलीप जी, सहारनपुर का जिक्र भी किया है उन्होंने। आप मुझे ये एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड, आपने जो कि पिछली घटनाओं का जिक्र खुद कर दिया, आपने जो कि पिछली घटनाओं का जिक्र खुद कर दिया, सहारनपुर का जिक्र भी उन्होंने किया है, सामान्य घटनाओं से बताया है। सामान्य घटना में क्या आप लोग इस देश में रासुका लगा देते हैं?
देखिए शुभ्रा जी, जिस प्रकार की घटना होती है, जिस प्रकार की तहरीर दी जाती है, उसके आधार पर कार्रवाई की जाती है। वहाँ जैसी घटना घटी उसके आधार पर, आधार पर रासुका लगाई गई होगी, उसी आधार पर अगर विपक्ष ने कोई चीजें जिस समय जो सत्ता पक्ष में पिछली सरकारों में तमाम ऐसे निर्देश लोगों पर कार्रवाई की गई थी।
ठीक है, इससे पहले कि हम इसका कानूनी पक्ष समझें, भवेश चंद्र जी, मैं आपसे समझना चाहूंगी कि जो दोनों घटनाएं जिनका हम जिक्र कर रहे हैं, जिन पर तमाम सियासत भी हुई और उससे भी बड़ी बात यह है कि इससे माहौल खराब हुआ सूबे का, चाहे वो सहारनपुर हो या फिर कासगंज हो, उस पर यह कहना मुख्यमंत्री का कि दोनों सामान्य घटनाएं थी, ये क्या दर्शाता है?
देखिए सुबह दिलीप श्रीवास्तव सत्ताधारी पार्टी में हैं, उनके उसके नुमाइंदा हैं, जाहिर तौर पे ये स्वीकार नहीं करेंगे।
हम्म।
सत्ता का जो स्वभाव है, सत्ता कभी भी आ, या इनकी रही है या इससे पहले किसी की भी रही है, दंगे को स्वीकार करने में इसी तरह की कोताही होती है जैसा आ, किसी मामले में कोई केस दर्ज करने में पुलिस करती है।
हम्म।
कोई भी सरकार नहीं चाहती है, सत्ताधारी पार्टी नहीं चाहती है कि दंगे का कलंक उसके माथे पे हो।
हम्म।
और लेकिन ये मुख्यमंत्री का ये बयान कि कासगंज और इससे पहले जो सहारनपुर जो दंगा हुआ, जिसको एक बड़ी घटना के तौर पे हम लोगों ने देखा और जिसका दंश पूरे प्रदेश ने झेला, आ, उसको एक सामान्य घटना बताना आ, मुझे लगता है कि ये उसी तरह का न्याय है आ, जिस तरह का आ, इन पूरे दोनों मामलों में लोगों को इंसाफ नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
इस पूरे प्रदेश के इस दो दाग को अगर सामान्य घटना बताया जाएगा तो किस तरह की घटना को दंगा बताया जाएगा? हमारे साथ हैं वकील साहब हैं, वो बताएँगे आपको दंग।
जी, लेकिन लेकिन भवेश जी, मैं आपसे ये भी समझना चाहूँगी कि मुजफ्फरनगर जो दंगा हुआ था, जो सपा कार्यकाल में हुआ था, उसको लेकर के इस सरकार का जो रवैया है, जिस तरह मुकदमे वापस लेने की कार्रवाई जो कवायद है पूरी शुरू हो रही थी, अब क्या इन तमाम घटनाओं में एक के बाद एक मुजफ्फरनगर, सहारनपुर या फिर कासगंज, सभी में सरकार का यही रुख है जो आप कह रहे हैं कि दंगों को स्वीकार करना और उसे एक बड़ी घटना मानना, ये सरकार चाहती ही नहीं है?
जी बिल्कुल, ये दुर्भाग्यजनक स्थिति है।
हाँ।
आ, होना ये चाहिए, सरकार का रुख ये होना चाहिए कि ऐसी घटनाएँ घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं हो, उसके लिए कोशिश करनी चाहिए। दंगे को स्वीकार कर लेने से और दंगे को अस्वीकार कर लेने से दो तरह के मैसेज आते हैं।
हम्म।
अगर हम इस दंगे को स्वीकार कर लेते हैं तो नीचे के प्रशासन में मैसेज आता है कि अगर ऐसी घटनाएँ हुई तो शासन की ओर से ऊपर के शीर्ष के स्तर पे इस पर सख्ती होगी और इसमें दो भी दोषी होगा। आपने देखा होगा कि सहारनपुर वाले मामले में इसमें कई जिन लोगों का दोष सामने आया था, अगर उसके खिलाफ कार्रवाई हो, अगर उसको बचाया जाएगा तो फिर ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति होगी जैसा कि हुआ कासगंज में।
ठीक। हाँ, ठीक।
लोग सहारनपुर को भुला गए हैं। आप अभी बात कर रही थी कि कासगंज वाले मामले में 100 से ज़्यादा लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ। सहारनपुर में तो 400 से अधिक लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ था और वहाँ पे एक BJP के सांसद के खिलाफ मामला दर्ज हुआ था।
हम्म। हम्म।
ऐसी परिस्थिति में, ऐसी हाल, ऐसे हालात में अगर उस तरह की घटना को अगर मुख्यमंत्री अगर समान घटना बताते हों तो मुझे लगता है कि शासन की संवेदनशीलता पर को लेकर एक सवाल है पूरे जिस जिस पर लोग बात कर सकते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाईकोर्ट के वकील प्रिंस लेनिन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रिंस लेनिन, मैं आपसे समझना चाहूंगी कि जिस तरह की धाराओं में केस दर्ज हैं, क्योंकि दंगों की धाराओं में कासगंज मामले में केस दर्ज किया है पुलिस ने, 150 से ज्यादा लोग नामजद इसमें हैं। सहारनपुर जो हम देख रहे हैं वहां पर रासुका लगाया गया है चंद्रशेखर रावण पर। ये तमाम जो घटनाएं हैं उसको सामान्य घटना की श्रेणी में क्या रख सकता है कोई मुख्यमंत्री?
शुभ्रा जी, जिस तरह से ये जो बात आई है कि ये घटना सामान्य है, तो शायद क्योंकि ये राजनीतिक दलों के बीच की एक आरोप प्रत्यारोप की राजनीति रहती है कि जब सत्ता के बाहर रहते हैं तो उनको दंगे दिखते हैं और जब सत्ता में आके बैठ जाते हैं तो उनके लिए सामान्य बात हो जाती है।
हम्म। हम्म।
रही बात दंगों की, तो दंगे क्या होते हैं? ये देश दंगों से पीड़ित रहा है। जो हमें आज़ादी मिली तब से दंगे निरंतर आज तक चले आ रहे हैं, चाहे जो भी कारण रहे हों, राजनीतिक वश, स्वार्थवश, विद्वेषवश, तो दंगों से निजात इस देश को, प्रदेश को कभी नहीं मिल पाया है। इन्हीं पे राजनीतिज्ञों की रोटियां सिकती रही हैं। जिस तरह से बड़े पैमाने पर अगर कहीं कोई जो डिस्टर्बेंस होता है, जहाँ की शांति भंग होती है, उसमें चाहे आगजनी हो, हत्याएं हो, लूट हो, तो दंगे वो दंगे ही कहलाते हैं कानून की नज़र में और समाज की नज़र में। लेकिन जो राजनीतिज्ञ होते हैं वो अपनी चश्मे से इन चीज़ों को देखना चालू कर देते हैं कि सत्ता में बैठेंगे तो उनके लिए ये साधारण घटना है, कहीं कोई ऐसी बड़ी बात नहीं।
हम्म।
लेकिन जो सत्ता के बाहर होते हैं, आ, आज जो दिलीप जी हैं सत्ता में धारी दल को बिलोंग करते हैं, तो जो कुछ वर्ष पहले पिछली सरकार में जब इस तरह की घटनाएं हुई थी, मैं उनको घटनाएं कह रहा हूं, तो आप क्या उनको साधारण घटना कहते थे कि आप उस पर दंगे का आरोप लगाते थे सरकार के ऊपर?
हम्म। हम्म।
क्या आप उससे अपना अब गिरेबान झांकने में कठिनाई हो रही है कि आज आप सत्ता में हैं, ऐसी ही घटनाएं हो रही हैं जहां मास में लोग आकर के जो शांति व्यवस्था है उसको भंग कर रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, कई कई दिन तक आपकी कर्फ्यू जैसी स्थिति उत्पन्न हो रही है और आप कह रहे हैं कि ये सामान्य घटना है। अगर ये सामान्य घटना है तो इसके मतलब हमको इस देश के, इस प्रदेश के लोगों को अब ये मान लेना चाहिए कि ऐसी घटनाएं आमतौर पर होती रहेंगी, ये हमारे लिए एक सामान्य सी बात रहेगी।
हम्म।
क्या आप ये चीज जनता को बताना चाह रहे हैं कि अब आप इससे निश्चिंत रहिए, देखिए ये सामान्य बात है?
हम्म।
इससे तो सामान्य का बात का मतलब होता है जो आमतौर पर होती रहती छोटी मोटी घटनाएं।
हम्म। हम्म।
अब अगर किसी इंडिविजुअल की एक हत्या होती है तो उसमें आरोपी चिन्हित होता है और कार्रवाई होती है, लेकिन जब मास में जहां पे समूह में जाकर के लोग एक दूसरे के ऊपर हमला कर रहे हैं तो उसको आप दंगा नहीं कहते हैं?
ठीक, ठीक। दिलीप जी जवाब दीजिए, मुख्यमंत्री के इस बयान से क्या संदेश गया है समाज में? क्या यही संदेश गया है जो वकील साहब कह रहे हैं? और दूसरा सवाल ये कि सत्ता बदलते ही परिभाषाएं बदल जाती हैं, आप लोगों की मान्यताएं बदल जाती हैं, चीजों को देखने का नजरिया बदल जाता है।
शुभ्रा जी, कहीं ना कहीं मान्यताएं बदल रही हैं, ना परिभाषाएं बदल रही हैं। जो सही है वो सामने आ रहा है। और ये भी देखिए कि आज वातावरण काफ़ी परिवर्तित हो रहा है। तमाम अपराधी अगर थाने में जाके स्वयं शपथ पत्र दे रहे हैं तो ये तो ये सिद्ध करता है कि मुखिया काम कर रहे हैं।
आप दिलीप दिलीप जी, आप बात को दूसरी तरफ ले जा रहे हैं।
नहीं नहीं, कहते नहीं, मैं उसी दिशा में आ रहा हूं, मैं मैं उसी दिशा में आ रहा हूँ।
मैं आपसे, मेरा मेरा एक सीधा दिलीप जी, आप, आपसे मेरा सीधा सा सवाल है कि अगर सरकार ऐसे मामलों को प्रोटेक्ट करेगी, ऐसे मामलों को साधारण बताएगी, तो इसका मैसेज क्या जाएगा? क्या इस तरह की घटनाएँ और रिपीट नहीं होंगी?
मान्यवर आप मान्यवर आप ये बता दें कि क्या सरकार द्वारा किसी को बचाने का प्रयास किया गया? किसी को बचाने का प्रयास किया गया? जो एफआईआर दर्ज हुई, जो आरोपी थे गिरफ्तार हुए कि नहीं? किसी को राजनीतिक संरक्षण के द्वारा किसी को बचाने का प्रयास नहीं हुआ जैसे पिछली सरकारों में होता थी।
क्या सामान्य घटना पर दंगों की धाराओं में केस दर्ज होता है दिलीप जी?
ना तुष्टिकरण की नीति के तहत उन्हें बचाव किया गया हो, तुरंत बिना किसी राजनीतिक संरक्षण के पुलिस तुरंत कार्रवाई कर रही है।
क्या सामान्य घटनाओं पर रासुका लगाया जाता है? आप ये बता दीजिए ना। क्या सामान्य घटनाओं पर दंगे की धाराओं में केस दर्ज होता है?
और कोई सामान्य, देखिए मैंने ये सुब्रा जी पहले ही बताया, मुख्यमंत्री जी ने पूरे परिप्रेक्ष्य में उसको बताया है कि पुलिस ने कार्रवाई की, उस सारी
150 से ज्यादा लोग यहाँ पर नामजद हैं। और जो बात जो बात
आपको इंट्रोड्यूस किया।
चीजों को बताया है।
वकील साहब कह रहे हैं, जो बात प्रिंस लेनिन कह रहे हैं, वो ये कि अगर मुख्यमंत्री ऐसा कहते हैं तो देश की और जनता में और सूबे की जनता में ये संदेश जाता है कि आपको ऐसी घटनाओं के लिए तैयार रहना पड़ेगा।
और
रोज यहाँ ऐसी घटनाएँ होंगी क्योंकि सरकार का मुख्यमंत्री ये समझता है कि ये घटनाएँ सामान्य हैं, ये होती रहेंगी।
देखिए सुब्रा जी, उत्तर प्रदेश का जनमानस का आम विश्वास मुख्यमंत्री के प्रति है कि वो काम कर रहे हैं और अपराधियों को उत्तर प्रदेश छोड़ना पड़ रहा है। अपराधी गिरफ्तार हो रहे हैं, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो रही है। और ये पहली बार उत्तर प्रदेश के इतिहास में है कि अपराधी स्वयं थाने में जाके शपथ पत्र दे रहा है कि मैं अपराध नहीं करूंगा।
मैं एक सेकंड आ रही हूँ, ठीक है ठीक है।
ये पहली बार इस तरह से
एक और बात बहुत, एक
ये आपको देख के
कैरावन,
सेकंड
आ रहा है,
कैराना जो सुलगा हुआ था,
आ रही हूँ विभा जी, आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ, एक
आपको
आज
सेकंड
देख के आ रहा है लग रहा है।
कैराना में क्या वातावरण है, कैराना जो सुलगा हुआ था उसमें क्या वातावरण है कैराना में इस समय, आज आज क्या स्थिति है?
आ रही हूँ विभा जी, आ रही हूँ विभा जी, आपसे भी सवाल है। ठीक है दिलीप जी, एक सेकंड रुकिए आप, ठीक है, एक सेकंड रुकिए। विभा शुक्ला हमारे साथ जुड़ गई हैं समाजवादी पार्टी की ओर से, वो आपको रिस्पॉन्ड करना चाह रही हैं, वो सवाल खड़ा करना चाह रही हैं। विभा जी, मुख्यमंत्री के बयान पर क्या कहेंगे?
देखिए, सबसे सबसे सरल और सीधी बात है कि मुख्यमंत्री जी जो वर्तमान हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री पद के नाते मैं इनका बहुत सम्मान करती हूँ, लेकिन जो इनका व्यक्तिगत जीवन है और जो इनकी राजनीति की सोच है वो इसी टाइप के भड़काऊ भाषण और दंगे के बदौलत ये आज उत्तर प्रदेश के जो मैंने आपको बताऊं BJP के मुख्यमंत्री का चेहरा इन्हें बनाया गया है, तो इनके लिए ये आम बात है क्योंकि ये दोबारा भी ऐसे ही दंगे करवाएंगे और दंगे का ही इनका दंगा ही इनका विकास है, दंगा ही इनका रोजगार है। इनके लिए दंगे यदि शहर में हो या पूरे प्रदेश में हो या पूरे देश में हो, सत्ता आनी चाहिए। और जो महोदय जो BJP के नेता बात कर रहे हैं, यदि किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री ये कहे कि कासगंज जैसे क्या मामले आम हैं, इसे आम नजरिए से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश और भारत को सोचना पड़ेगा कि हम अपने बच्चों को किधर लेके जा रहे हैं। ये जनता को सोचना है कि यदि हम ऐसा मुख्यमंत्री देंगे जो दंगे को और सारी चीजों को आम बताएगा तो हम सुरक्षा किससे मांगेंगे।
नहीं, विभा शुक्ला, मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं, विभा शुक्ला, मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि पुलिस ने अपना काम किया है इन दोनों ही मामलों में, चाहे वो कासगंज हो या सहारनपुर हो, इसीलिए वो कह रहे हैं कि ये दंगे जो हैं, ये जो मामले हैं वो सामान्य हैं, पुलिस वक्त पर पहुंची और अपना काम किया।
देखिए, मैं सबसे पहली बात बोल दूं, सहारनपुर या किसी भी सरकार में कोई भी दंगा हो, सहारनपुर को भी सराहनीय कार्य के लिए नहीं कहा जा सकता।
हाँ,
सहारनपुर का भी जो दंगा था वो समझ लीजिए हम आपको बताएँ कि उसके लिए समाजवादी पार्टी कभी खुश नहीं, वो एक कमी रह गई कि ऐसा दंगा हमारे शासनकाल में हुआ। लेकिन जिस तरीके से चेहरे पे चमक देके आज के BJP के नेता ये कहते हैं कि ऐसी घटनाएँ सामान्य है, इसके लिए लोगों को जागरूक होना चाहिए, तो मैं कहना चाहूँगी इस पे देश की और प्रदेश की माओ को, जिसके chandan जैसे कई बेटे हैं, chandan जैसे बेटे जो स्वतंत्रता के लिए उसकी खुशियां मनाते रहते हैं, तो उनको एक बार सोचना पड़ेगा, यदि हमारे बच्चे हाथ में झंडा लेके चलते हैं तो कहीं इनकी राजनीति के, गंदी राजनीति के शिकार ना हो जाएं और फिर मुख्यमंत्री बोले कि ये आम घटना है। मैं कहना ये
ठीक, दिलीप जी जवाब दीजिए।
नहीं, ये तब आप आरोपियों के पक्ष में क्यों खड़ी हो जाती हैं?
दिलीप जी नहीं नहीं, आप इस बात का
कौन से आरोपियों के पक्ष में है?
आप तमाम आरोपियों के पक्ष में मजहब पंथ संप्रदाय के आधार पर क्यों खड़ी खड़ी होती हैं?
अरे दंगे तो आपने करवाए हैं, ये तो आपकी पृष्ठभूमि है, ये आप करवाते हैं, ये आप करवाते हैं, दंगे वाली पार्टी है आपकी, आपकी राजनीति की पृष्ठभूमि यही है, मुस्लिमों का मुस्लिम हिंदू वाद फैलाना और फिर राज करना।
अरे उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक दंगे कराने का रिकॉर्ड आपके पास है। मुजफ्फरनगर दंगा आप भूली नहीं होंगी, जवाहर बाग कांड कोई नहीं भूला होगा, प्रतापगढ़ में सीओ हत्याकांड हुआ था, भूला आपने ये। और उन आरोपियों को बचाने का काम किसने किया?
क्या कर दिया
समाजवादी पार्टी के लोगों ने
एक
एक साल के अंदर,
किया।
सेकंड, एक सेकंड रुकिए,
क्या कर रहे हैं एक साल के अंदर?
समाजवादी पार्टी के शासन में
ठहरिए जरा, ठहरिए
केवल दंगे, डकैती, लखनऊ को चंबल बनाने का काम
लगातार पुलिस खाकी संगठन के रूप में काम कर रही थी,
एक सेकंड।
आपने किया है।
आज वही पुलिस निष्पक्ष और निर्भीकता के साथ अपराधियों को
अरे पुलिस अगर
हाँ दिलीप जी, दिलीप जी
पकड़ने का काम कर रही है।
निष्पक्ष होती तो लखनऊ
रुकिए, एक सेकंड, एक सेकंड।
निष्पक्ष।
में दंगे नहीं होते सर, और आप अपने घर में दुबक के नहीं बैठे होते।
दिलीप जी आप इस बात का जवाब दीजिए।
अरे भाई आप बता दीजिए, मुजफ्फरनगर दंगा किसके किसके शासन में हुआ था?
दिलीप जी
जवाहर बाग कांड किसमें हुआ था?
मुजफ्फरपुर की आप तुलना करके क्या कासगंज करवाएंगे?
पुलिस को गोली चलाने से किसने रोका था?
मुजफ्फरपुर हो गया तो क्या कासगंज करवाएंगे, क्या और करवाएंगे?
जवाहर बाग कांड में पुलिस को गोली चलाने से किसने रोका था?
आप बताइए, मुजफ्फरपुर हो गया तो लखनऊ में डकैतियां करवाएंगे?
एक सेकंड, तू तू मैं मैं नहीं, तू तू मैं मैं नहीं, एक
खुलेआम उसी की
ये
सेकंड, वक्त कम
दुहाई दे देके,
डकैतों के पक्ष
है।
उसी की दुहाई दे देके
में तो आप खड़ी हो
दिलीप
डकैतियां करवाएंगे?
रही हैं, डकैतों के
जी एक सेकंड, विभा जी,
पहले उसी की दुहाई
पक्ष में आप खड़ी
विभा
देके आप पहुंच लेते
हो रही हैं, अपराधियों
जी एक सेकंड रुकिए,
हैं, फिर डकैतियां करवाएंगे।
के पक्ष में आप खड़ी हो रही हैं।
एक सेकंड रुकिए, ऐसे नहीं,
अरे आपके पास
बार बार आपके नेता बयान दे
ऐसे नहीं,
कानून व्यवस्था नाम की
रहे हैं
एक
कोई चीज
कि
सेकंड
नहीं है।
निर्दोषों को फंसाया जा रहा है और आप उनके पक्ष में खड़ी हो रही,
रुकिए, आप दोनों, आप दोनों, दिलीप जी, दिलीप जी, दिलीप जी,
कौन से निर्दोषों
आरोपियों के
दिलीप जी सुनिए, एक सेकंड, ठीक है,
को
पक्ष में खड़ी हो रही कि नहीं हो रही?
ठीक है, ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड,
आप अपराधियों को
कासगंज के आरोपियों
दिलीप जी सुनिए,
पकड़िए, आपकी कमी रही कि झंडा हाथ में
के पक्ष में खड़े होने का काम समाजवादी पार्टी कर रही है।
ऐसे किसी की बात नहीं कोई सुन पा रहा है, एक सेकंड रुकिए विभा जी,
लेके बच्चा मारा गया।
कासगंज के
देखिए ऐसा है,
दिलीप जी एक सेकंड, एक सेकंड, दिलीप जी आप मेरी,
आरोपियों के पक्ष में खड़े होने का काम किसने
विभा जी, विभा
आप मेरी बात
किया?
जी और दिलीप श्रीवास्तव, विभा जी और दिलीप श्रीवास्तव,
का जवाब दीजिए, एक सेकंड सर, आप मेरी बात का जवाब दीजिए। दिलीप जी, जो बात विभा जी कह रही हैं उसमें से एक अहम बात यह है कि जब मुख्यमंत्री ऐसी बात करते हैं कि कासगंज सामान्य घटना थी, तो जो लड़का chandan गुप्ता जो इस दंगे में मारा गया, जिसने अपनी जान गंवाई, उसके परिवार पर क्या गुजरी होगी, आप लोगों ने सोचा ये?
देखिए शुभ्रा जी, मैंने पहले ही कहा कि ये दुखद घटना है और इस तरह की घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए, इसीलिए योगी सरकार कार्य कर रही है। और जहां तक प्रश्न वहां पे इस प्रकार की घटना की है, इसकी पहले से जो है सब लोगों को संदेश भी गया है, मुख्यमंत्री ने कठोर कदम उठाया, वहां पे आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है, कोई बचा नहीं कि जो फरार हो, सारे आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं। और लगातार पुलिस जो इनकी सरकार में, समाजवादी पार्टी की सरकार में विभा जी लगा लगातार बोल रही है, चूँकि तमाम दामन पे दाग लगे हुए हैं, तब भी आप जो है उसी चीजों को उठा रही हैं, उन्हीं चीजों को आप उठा रहे हैं।
फिर समाजवादी। अरे सदमे से बाहर निकलिए सर, सत्ता में आप हैं, प्रशासन आपके हाथ में, पुलिस आपके हाथ में, कानून व्यवस्था आपके हाथ में, कुछ नहीं कर पा रहे हैं।
अरे भाई हम कर तो रहे हैं, तब आपको तकलीफ क्यों हो रही है? आपको तकलीफ क्यों हो रही है कि kasganj के आरोपी पकड़े गए तो आजम खां क्यों खड़े हुए?
लखनऊ को चंबल बनाने का काम कर दिया।
आप बताइए, इसका जवाब दीजिए ना। आजम खां उनके पक्ष में क्यों खड़े हो रहे हैं?
क्या किनके पक्ष में खड़े हो रहे हैं?
आरोपियों के पक्ष में क्यों खड़े हो रहे हैं?
कौन आरोपी? आजम खां या पार्टी का कोई भी नेता जो है, आपने अपना काम किया, तुष्टीकरण की राजनीति की और बेगुन
भाई अब आप जाके आजम खान से पूछिए ना कि आरोपियों के पक्ष में क्यों खड़े हो रहे हैं, उनका मजहब क्यों देख रहे हैं, उनका संप्रदाय क्यों देख रहे हैं? आतंकवादी अगर पकड़े जाते हैं तो उनको एक मजहब से क्यों जोड़ा जाता है? ये समाजवादी पार्टी की तुष्टिकरण की नीति है।
कौन से मजहब से?
ठीक है, एक सेकेंड,
यह आपको समझना होगा कि जो अपराधी है तो वो अपराधी है, उसकी जाति पंथ मजहब
मैं प्रिंस लेनिन के पास जाऊंगी। ठीक है, एक सेकेंड,
मैं खुद
संप्रदाय मत देखा कीजिए।
एक सेकेंड, मैं हाई, मैं मैं प्रिंस लेनिन
कह रही हूं, जो अपराधी हैं अपराधी हैं,
उत्तर
के पास जाऊंगी। एक सेकेंड
जांच
प्रदेश को
रुकिए आप
के नाम पे
बर्बाद करने वाले
दोनों,
घोटाला करना बंद कर
अगर
इसे अखाड़ा मत
दीजिए।
बोलेंगे इसी तरह की बात तो अनुचित है।
बनाइए, अखाड़ा मत बनाइए, रुकिए एक सेकेंड। प्रिंस लेनिन के पास मैं जाऊंगी। प्रिंस लेनिन, मैं आपसे समझना चाहूंगी कि एक मुख्यमंत्री को ये संदेश देना कितना अहम है कि जो ऐसी घटनाएं हैं उसके खिलाफ वो खड़े हैं और उसे बेहद गंभीर मानते हैं, क्योंकि एक ठोस कदम उठाना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना एक कड़ा संदेश देना कि अगर कहीं भी ऐसी घटना होती है तो हम उसके खिलाफ खड़े हैं।
जी। देखिए, अवश्य ये जो घटना हुई है ये बहुत निंदनीय घटना है कि कोई व्यक्ति अगर तिरंगा लेके निकलता है एक राष्ट्रीय पर्व पर और इस तरह की घटना हो जाती है तो ये एक चिंता का विषय है कि क्या अपने देश में कोई व्यक्ति एक तिरंगा को लेकर के जा नहीं सकता है किसी एक दिशा में या किसी एक क्षेत्र में।
हम्म।
जो घटनाएं होती हैं वो घटनाएं कहीं ना कहीं एक राजनीतिक मोड़ दिया जाने लगता है। आप देख रही हैं आपके जो दोनों पैनलिस्ट हैं कैसे एक दूसरे पे आरोप लगा रहे हैं, विषय पे नहीं बात हो रही है, वो उनके सरकार के दंगे गिना रहे हैं, वो आप उनके सरकार के दंगे गिना रहे हैं। जनता तो खड़ी उस टाइम भी देख रही थी, आज भी देख रही है, हालात वही हैं। आप क्या करते हैं उन पे आरोप लगाएंगे, वो आप पे आरोप लगाएंगे, इसी में ये सारा वार्तालाप का समय खत्म हो जाएगा। बात तो ये है कि जो घटना घटित हुई है वो क्या दंगा की श्रेणी में आती है कि नहीं? आप उससे क्यों गुरेज कर रहे हैं? क्या आपको पता नहीं है कि दंगा किसे कहते हैं? किस तरह से बड़े पैमाने पर अशांति फैली, किस तरह से इतने दिनों तक वहां पे आ, कोई भी यातायात प्रतिबंधित रहा, बसें फूकी गई हैं, स्कूलों में ताले पड़े हुए थे, लोग नहीं जा रहे थे। ये कोई घटना मैं तो कह रहा हूं पहली बार नहीं हुई है, ये तो देश का इतिहास भरा पड़ा हुआ है। लेकिन बस जो राजनेताओं में जो बात रह जाती है कि उनका काम है अगले पे आरोप लगाना, उनका काम है दूसरे पे आरोप लगाना, वो एक दूसरे की कमियां गिनाएंगे, फायदे नहीं गिनाएंगे।
ठीक है, एक एक और बात है प्रिंस लेनिन जो मैं आपसे जानना चाहूंगी, और अभी ये मुख्यमंत्री ने भी अपने बयान में कहा था, जो अखबार को इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था पर वो काम कर रहे हैं और एनकाउंटर्स आगे भी चलते रहेंगे।
जी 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 जी।
यही बात अभी कह रहे थे दिलीप जी भी कि हम काम कर रहे हैं, देखिए आप कैसे अपराधियों में खौफ है, एनकाउंटर्स हो रहे हैं।
मैं मैं कहना चाहूंगा इसी जगह पे दिलीप जी भी बार बार इंकाउंटर पे और एफिडेविट की बात कह रहे हैं, तो मैं क्या ये कहना उचित होगा कि बेचारा वो तेंदुआ एफिडेविट नहीं फाइल कर पाया था इसलिए मार दिया गया?
क्या मतलब है? हाँ हाँ,
ये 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 कार्यशैली किस किस तरफ जा रही है?
नहीं प्रिंस जी, तेंदुआ अगर आक्रमण कर देता, अगर वो इंस्पेक्टर मर जाता, तब इस पे किस पे प्रश्न चिन्ह लगाएँगे आप?
नहीं नहीं देखिए दिलीप जी, आप आप दिलीप जी देखिए घटनाओं को आप आप झुटला नहीं सकते हैं।
अगर नहीं नहीं, तेंदुआ अगर हमला कर देता, इसी तरह से अगर अपराधी अपराधी अगर गोली चला देता तो पुलिस को क्या गोली खाने का वो है कि पुलिस गोली खाए और मर जाए, शहीद हो जाए?
यह कार्य प्रणाली है। एक हमला अगर कर देता, एक एक व्यक्ति एक व्यक्ति, एक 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 जानवर एक जानवर घर में कैद है, एक जानवर घर में कैद है।
भाई अगर दुर्दांत अपराधी है, नहीं कैद नहीं, देखिए प्रिंस जी अभी पूरी पूरी चीजें पूरी चीजें सामने नहीं आई है।
इंकाउंटर का मतलब यह नहीं है। आज जो इंकाउंटर हो रहे हैं, हर अपराधी जो पकड़ा जा रहा है उसके पैर में एक ठप्पा लग जाता है, उसके पैर में एक गोली पड़ी होती है, वो चुपचाप अस्पताल में लेटा होता है और आपका इंकाउंटर की लाइनें बढ़ती जा रही हैं।
नहीं, जितने प्रिंस जी आप विद्वान अधिवक्ता हैं, जितने जितने अपराधी एनकाउंटर में मारे गए उनकी क्रिमिनल हिस्ट्री आप देख सकते हैं, उनकी क्रिमिनल हिस्ट्री देख सकते हैं, उनके खिलाफ जघन्य अपराध का मुकदमे पंजीकृत है।
आपने अभी नोएडा में क्या किया, किस तरह से एक जिम ट्रेनर के ऊपर गोली चला दी गई? नहीं, देखिए, आप इससे नहीं झुटला सकते हैं। अगर आप गोली चलाने का अधिकार अपने पुलिस के कर्मियों को दे रहे हैं तो जिम्मेदारी भी उनके ऊपर होनी चाहिए कि किस किस व्यवस्था में किस नहीं, बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना देखे घटनाएँ सामने आती हैं।
नहीं क्यों, अगर क्या हम दुर्दांत अपराधी के साथ किस प्रकार का व्यवहार करें? अगर वो गोली चलाएँगे तो क्या करना चाहिए? नहीं, अगर वो गोली चला रहे हैं तो उस पर क्या करना चाहिए ये बता दीजिए।
अगर आप किसी किसी अपराधी के ऊपर गोली चलाते हैं आत्मरक्षा में तो वो दूसरी घटना होती है, लेकिन जिस तरह से आमतौर पे इसकी इसकी पुनरावृत्ति हो रही है हर तरफ से, देखिए जवाब आपको देना होगा।
अगर अपराधी अपराधी ए के सैतालीस, ए के छप्पन से अगर कई राउंड गोलियाँ चला रहे हैं तो उस पर क्या करना चाहिए, इसका जवाब दे दीजिए। उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश की जनता क्या करेगी? अगर, अगर प्रदेश की
प्रदेश की जनता तो आपसे जवाब
प्रदेश की
जनता
पूछेगी ना।
जनता
इस तरह, प्रदेश की जनता निर्भीक, निर्भीक पुलिस जनों की पुलिस नहीं, क्यों नहीं, काफी कमी आई है, काफी कमी आई है प्रिंस जी, काफी कमी
देश आप आप बता दीजिए कौन सी हत्याएँ बंद हो गई, कौन सी लूट बंद हो गई, रोज राहजनी हो रही है, कमी
कहाँ कमी आई है
आई है।
आना और
सर?
आज अपराधियों को,
खत्म होना, लेकिन क्या ये तरीके अपनाए
अरे इतने बड़े
अपराधियों का
जाएँगे?
राजनीतिक
मनोबल टूटा है।
क्या
ना बन
जिस
ये ये
जाइए।
प्रकार से पहले एक
ये तरीके अपनाए जाएँगे?
अरे कुछ तो सच
चलिए ठीक है,
परिपाटी बनी आ रही थी, उनको संरक्षण प्राप्त था, आज ऐसा
बोलिए,
कोई कोई व्यक्ति
नहीं है।
ठीक है, ठीक है, उस तरफ
आज ये
अपने परिवार के साथ
मत जाइए।
परिदृश्य बदल रहा है,
जा रहा हो हाईवे पे, कोई भी दरोगा उसको
उत्तर प्रदेश
वो आज,
रोक के गोली मार
में
आज उत्तर प्रदेश
देगा।
क्या स्थिति है कानून व्यवस्था की, उस पर बात नहीं करें तो बेहतर है, क्योंकि कई ऐसे मामले निकल आएँगे जहाँ पर आप मुँह छिपाने के लिए भागेंगे।
में काफी परिदृश्य बदल रहा है।
फिर रुकिए एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड
नहीं नहीं, ऐसे कोई मुँह छिपाने वाली बात नहीं है कि हम लोग मुंह छिपाएंगे।
नहीं नहीं, अभी
कुमार,
हम
अभी आप नहीं
एक सेकंड,
उत्तर प्रदेश की जनता के प्रति
छिपाएंगे, अभी आप पावर
वक्त कम है हमारे
जवाबदेह
में हैं।
पास।
हैं और हम लगातार जवाब दे रहे हैं।
ठीक ठीक ठीक, वक्त कम है।
कोई इस प्रकार की चीजें नहीं है कि हम लोगों को छिपना पड़े।
आखिरी कमेंट, आखिरी कमेंट भवेश जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी। एनकाउंटर्स की बात कर रहे हैं, एक तरफ मुख्यमंत्री कह रहे हैं वो काम कर रहे हैं और दूसरी तरफ कासगंज की घटना को सामान्य बता रहे हैं। क्या कड़ा संदेश देने की जरूरत थी एक मंच से मुख्यमंत्री के जरिए?
देखिए, मैंने पहली लाइन कहा था कि सत्ता का यह स्वभाव है और अब मैं आपको कहता हूँ ये सियासत का स्वभाव है।
हाँ,
अभी आपने यहाँ पर देखा कि इस अगर हम दंगे जैसी समस्या को लेकर अगर सियासत करेंगे और हम ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि हमारे कार्यकाल में कम दंगे हुए इसलिए हम ज़्यादा पाक साफ हैं,
नहीं सर, मैंने नहीं कहा।
मैं आपके बीच में मैं कह रहा हूँ कि किसी भी किसी भी बातचीत का, किसी भी समस्या का समाधान बातचीत से हो सकती है।
ठीक है, बात पूरी करें। हाँ,
हंगामे से, दंगे से, इस तरह से किसी समस्या का समाधान नहीं होता है। जो हम लोग अगर दंगे पर बातचीत कर रहे हैं तो हम समाज को एक मैसेज ये देना चाहते हैं कि इस विषय को लेकर बहुत ही संवेदनशील होकर सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर हमने संवेदना के साथ इसका समस्या का समाधान और या निदान नहीं किया तो ये समस्या बनी रहेगी।
हम्म हम्म
अगर हमने दोषी लोगों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की, अगर हमने प्रशासन को सही साबित करने की कोशिश की, अगर हमने अपने कृत्य को साबित सही साबित करने की कोशिश की, बजाय इसके कि हमको इस तरह की चीज़ों से निपटने के लिए आगे क्या करना पड़ेगा, किस तरह के मैसेजिंग करनी पड़ेगी, किस तरह से चीज़ों को बेहतर करना पड़ेगा ताकि लोगों की ज़िंदगी सुरक्षित हो और लोगों के समाज में एक ऐसी स्थिति बने जिसमें।
ठीक है। और इसकी जिम्मेदारी सरकार पर है, मुख्यमंत्री पर है कि वो लोगों में यह संदेश दें कि वो हर तरह की घटना, चाहे वो दंगे हो, चाहे वो किसी भी तरह का अपराध हो, उसके खिलाफ खड़े हैं। बहुत शुक्रिया आप सभी का हमसे बातचीत करने के लिए और इस चर्चा में शामिल होने के लिए। National Voice पर खबरें लगातार जारी हैं। नमस्कार।